कुछ एक जूट हमारे दिमागों में बैठा दिये जाते हैं जैसे आप सब ने ये कथा पढ़ी होगी कि एक लब्वे कांग उठा कटवा लिया दोड़ाचारे ने पढ़ाए ना आप सब ने पर ये बताईए कितनों ने महाभारत में स्वेम पढ़ा है मेरे विचार से हम में से किसी ने भी कभी महाभारत में वहाँ परसंग पढ़ाई नहीं होगा एक लब्वे वाला और अगर हम यह भी भी नम्रता से पूछें कि महाभारत के कौँ से चैप्टर में है तो भी शायद हम में से किसी को ध्यान नहीं होगा कि महाभारत के वन पर्व में एक लवे का उलेख है मगर देखिए माक्स और मैकाले का प्रभाव के हमारे दिमाकों में ऐसा भरा हुआ है कि हम गलानी से आबद हैं बगेर पढ़े हुआ अब मैं आपसे कहूंगा जाईएगा जाकर पढ़िएगा आवेलेबूल हो तो इंटरनेट पे जाके सर्च कर लीजेगा नहों तो राम जो महाभारत सीरियल आया था उसका एपिसोड जाके यूट्यूब पे देख लीजेगा कि किस्सा ये था कि जब आपको चाहें आपने एक हथा सुनी होगी कि कुट्य का मुह बाणों से भर गया था जो एक लब ने तीर चलाए थे और जब वह तीर अरजुन निकालते हैं तो उस कुट्य के मुह में खरोश तक उस बाण से नहीं आई होती है तो वह चौक जाते हैं क्योंकि ये सामाने तीर नहीं है उन्होंने काई तो दिव्यास्त रहें कि मुह में पूरा तीर से भर गया मुह और इसके बाद भी एक खरोश नहीं आई आप कहेंगे दिवयास का मतलब क्या दिवयास का मतलब यह है यह से रशिया यूक्रेन की लड़ाई चल रही है ना इससे पहले मिडिलीस की लड़ाई देती थी तो जो मिजाइल जाती है वो लेजर गाइड़ जाती है जिस बिल्डिंग पे गिरना उसी बिल्डिंग पे गिर तो जब ये वो देखते ही ये दिवियास्र चला ना तो उन्हें थैस्ट कैसे सीखा इसने तो जब दुर्णाचार उसे पूछते हैं कि तुमने ये किस से सीखा तो कहता आप से सीखा गुरू जी कहते हैं मैं तो तुम्हें जानता नहीं बालक तुम अपना परिचे दो अब यहीं पर बिंदू एक लवी क्या कहता है मैं मगद नरेश जरासंद के प्रधान सेना पती हिरन निधनु का पुत्र एक लव अरे वो मगद के Chief of the Arm Forces का बेटा था यदि आप यह कह रहे हैं कि वनव गलत किया गया तो दाहिए हमारे हिंदू धर्म के दो महा कावे रामायन और महाभारत दोनों का रचैता कौन रामायन के रचैता महर्शी वालमी की जो संस्कृत के आदि कभी माने जाते हैं आज जो वालमी की समुदाय है वो किसमें आता है शिडूल कास्ट में महाभारत के रचैता और वेदान्त और मीमानसा के रचैता महर्शी वेदव्यास जिनकी मा मच्छुवारिन थी वह समुदाय किस में आता है कुछ राज्यों में दिल्ली में शिड्यूल कास्ट में यूपी में अति पिछड़े में तुम मेरे भाई संत रहदास नामदेव कबीर दादू ये सब पूचे संत हुए फिर भी हमारे दिमागों में ये भरा जाता है और कौन भरता है वो वो लोग भरते हैं जो अपने अहां समाज के गरीब वर्गों की खरीद फरोख्ट करते थे और आपको ये भी बात बता दूँ जब हम कभी अपने हां कहते हैं कहते हैं foreign travelers ने दि Greece से जिसने अपनी किताब लिखिए इंडिका आज से 2300 साल पहले वो इंडिका किताब आज उपलब्द नहीं है मगर उसके धरन तमाम जगहों पे हैं तो प्रूबे ने किताब थी उसने भारती समाज में वेवस्था का वरणन करते हुए लिखा है कि यहां पर साथ जातिया है मगर महत्वण बात यह है यहां इतनी समरस्ता इतना सामंजस है कि यूनान के समाज के समान यहां कोई समाज का ऐसा वर्ग नहीं है जिसके साथ शोशन या भेदभाव किया जाता हूँ यह विदेशी लिख रहा है और मैं एक और बात आपसे बताना चाहता हूँ बहुतो कि भी गाउं में निरणे लेना होगा तो चारो वर्णों का एक एक प्रतनीदी होगा और पांचमा जानते कौन होगा गाउं के बाहरी छेत्रों में रहने वाले वो वनवासी जो पृत्यक्ष रूप से गाउं का हिस्सा नहीं है पर हमारे निरणे का प्रभाव उनके जीव यह पूर्टगीज भाषा का शब्द है और 1931 में जो अंतिम जनगणना जातिके आदार पर उसमें 4114 जातिया है हिंदू समाज में जिसमें अब 6000 बताई जाती है मैं चैलेंज करके पूछता हूं कोई दिखाओ तो किसी धर्मकरंत में 6000 जातिया लिखी हो और जहां लिखी कि उसमें इस से उंचे ये इनके नीचे ये ये उंचा ये नीचा कौन से धर्मकर दवे लिखा है यह माली उचे की तेली उचे सुनार उचे की लोहार उचे कहां लिखा है जानते कहां लिखा है एक ब्रिटिश सेंसस कमिशनर हरबर्ट रिसले द्वारा किये गए सेंसस में हिंदू समाज को जातियों में विवाजित करके उपर से नीचे तक लिखा गया और फिर वो हमारे उपर अध्यारोपित कर दिया गया है हमारे दिमागों में कैसी कैसी बाते भरी जाती हैं एक थोड़ा लिबर्टी लेते हुए यह भी कहना चाहूंगा महिलाओं को पढ़ने का अधिकार नहीं दिया जाता था अब यह बताईए हमारे अहां दिल्ली में लोगों को ध्यान नहीं होता है आप लोगोंने मैत्री कॉलेज और गारगी कॉलेज है ना यह मैत्री और गारगी कौन थी यह वैदिक काल की 20-22 विदुश्य इस्त्रियों में से एक हैं गारगी ने रिश याग्यवल के साथ शास्रार्थ किया फिर मैं चैलेंज करके कहता हूँ दुनिया में कोई दूसरा धरम संस्कृती बताईए जहां धर्म पे टिपड़ी करने का अधिकार किसी महिला को हो और किसी धर्म के ग्याता के साथ शास्रार्थ करने का दिकार। फिर हमको समझाये जाता है कि हमारे याँ बराबरी नहीं थी। अरे आप सब को याद हो सबसे प्रख्यास शास्रार्थ कौन सा है। आचारे मंडन मिश्र और आदी शंकरा चारे के बीच में। दोनों के बीच में जो शास्रार्थ हुआ उसका जज कौन था। आचारे मंडन मिश्र की पतनी उभए भारती। फिर मैं चैलेंज करके पूछता हूँ पहले दुनिया कोई धर्म बताई है जहां टिपणी करने का अधिकार इस्त्रियों को हो और जजज बनने का अधिकार हो डिस्किशन में। उसके बाद हमसे कहते हैं कि साब बराबरी नहीं थी। इसलिए मैं कहณा चाहता हूँ कि हमारे आँ तो समाज में जिस प्रकार से एका कार करके सब को साथ में लिया जाता था बराबरी का तो आलम ये था बराबरी नहीं थी। यह सच है हमारे यहां बराबरी नहीं थी हमारे यहां मात्र शक्ति को पहले रखा जाता था इसी लिए हम क्या बोलते हैं सीता राम सीता पहले राम बाद में लक्ष्मी नारायन लक्ष्मी पहले नारायन बाद में गौरी शंकर गौरी पहले शंकर बाद में राधे कृष्ण, राधा पहले कृष्णबाद में, माता पिता, माता पहले पिताबाद में और इसलिए हमारे जितने भी पृतीख हैं भारत भी माता है धर्ती भी माता है प्रकती भी माता है गीता भी माता है गंगा भी माता है गाय भी माता है गायत्री भी माता है और ये केवल कोई आध्यात्मिक धार्मिक बात नहीं है वर्ल्ड की documented history में अगर पहली बार कोई woman ruler रह सी वो सब तो आपने बहुत सुना होगा अब वो लोग आके हमको समझाते हैं कि बराबरी नहीं